वास्तु सास्तर में पेड़ पोद्धा को बड़ा महत्व है प्राचिन काल से ही कई सुब अश्पीशियस प्लांस घरों में लगाने का रिवाद चल रहा है और जब से ये वास्तु सास्तर 25-30 साल से लोग इस पे फेड़ करने लगे हैं बिलीव करने लगे हैं वैसे ये कोई नया नहीं है वास्तु सास्तर वेदों के जमाने का वास्तु सास्तर है लेकिन आज कर लोग वापस इसमें बहुत रूची लेने लगए हैं क्योंकि सब को ल पिश्चित रूप से बहुत फाइदा मिलेगा घर का एनर्जी लेवल बढ़ेगा पॉजिटिव एनर्जी बढ़ेगी नेगेटिव एनर्जी समाप्त होगी तो इसमें पहला पोदा मैं आपको बताना चाहता हूं कि तुल्सी आप सब समझते हैं वो एक होता है काला धतूरा आप माली को कहेंगे आराम से मिल जाएगा घर में एक ही गमले में तुल्सी का और काले धतूरे का पोदा लगा दीजिए संबा हो तो इसको पूरब उत्तर या इशान या इस्ट नौर्थ या नौर्थ इस्ट में लगा दीजिए जो कि सब से सुब दिसा माने गई है कहते ह तुल्सी और काला धतूरा जैसे जैसे पुस्पित पल्लवित होगा बड़ा होगा उस घर में लच्मी का इस्थिरवास रहता है धन दौलत की बरकत होती है तो ये पोदा आप अपने घर में अविश्य लगाएं दूसरा एक पोदे के बारे में मैं आपको बताना तो हूँ होगा आप जानते भी होंगे आग दतूरे जैसे बहुत उगे रहते हैं बाकि जितने वह आग के पोदे होते हैं ना सब में बेंगनी फूल लगते हैं दो चार पांच अजार पोदों में कोई पोदा निकलता है जिसमें सफेद फूल लगते हैं जिसको कहा जाता है सवेत आर्क सफेद आर्क सवेत आर्क गणपती यानि सफेद फूल वाला ये सफेद आर्क का पोदा ये भी गर के पूरब उत्तर या इशान में लगाना चाहिए इस पोधे की खास ये तिया है कि जैसे जैसे ये बड़ा होगा आप दंग रह जाएंगे कि तीन चार साल पान साल में जब इसको खोद करके देखेंगे तो इसकी जड़ एक दम हूब हूब गणेस की आखार की निकलेगी ये तो इसकी विलक्षनता है इसलिए इसको कहते है सुवेत तार का गणपती यानि गणेस हर प्रकार के विग्न बाभा और दोसों को दूर करने वाला जिस घर में ये होता है कहते है किसी भी प्रकार की विग्न बाभा नहीं आती हराम से मिल जाएगा माली को बोल दीजिए पूरब्या उक्तविसा में इसको अच्छे नक्षतर में लगा लीजिए नहीं तो बुद्वार को लगा लीजिए ये बहुत ही मत्वपून पोदा हमारे सास्त्रों में माना गया है स्वेत आर का गणपती एक पोदे के बारे में बताऊंगा जिसको कहते है स्नेक प्लांट इंदी में कहते है नाग दमनी जैसे आप देखेंगे ना कई पार्कों में लगावा मिल जाएगा इस टाइब से उसका पता होता है नाग के से फन के आकार का सा ओसकता है इसलिए इसको नाग दमनी कहते होंगे पुराने लोग कहते थे कि जिसके घर में नाग दमनी है नाग शाप तो आसपास ही उसके नहीं आता लेकिन आज मैं आपको यह बताऊंगा कि घर में अगर आपके ड्राइंग रूम में इसको ज़्यादा दूप की ज़रूत नहीं है मैना बेस्तिन में बाहर आप दूप दिखा देजिए बहुत है यह घर में लगाने से कहते हैं वास्तु दोस्तो समाप्त होता ही है यह एर प्यूरी फायर का भी काम करता है अभी IIT कानपुर वालों ने भी इस पे रिसर्ट करी है किया यह वाईयू परदोस्तन को समाप्त करने में मत पूर्ण भूमी का अबा करता है इसका नाम है स्नेक प्लांटर नाग दमनी, नाग दोन अलग अलग नाम से अलग अलग प्रदेसों में जाना जाता है यह भी आप अपने ड्राहियों में लगाईए तो आप देखेंगे कि कई परकार का एनरजी लेवल आपको ऐसे पॉजिटिव एनरजी फिलिंग होएगी और वाईयू का प्रदुशन समाप्त होगा प्यूरी फायर का काम करता है दिल्ली कलकता बंबई मदरास में जहां भौत वाईयू का प्रदुशन है इसको ड्राहिंग रूम में लगा लेना चाहिए इससे एनरजी लेवल भी पॉजिटिव होगा और वास्तु दोस्त भी कहीं भी है तो वो कम होगा और हवा जो है शुद्ध हवा विशेली तत्वों को अलग करके आप तक यह पहुंचाएगा इसको बोलते हैं एलन पाव